हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, चटपटा और एकदम कुरकुरा सा नाश्ते की Recipe लेकर आई हूँ, जो इससे पहले शायद आपने नहीं खाया होगा और ये बहुत टेस्टी है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर मिक्सिंग बोल लिया है। इसमें एक कप गेहूं का आटा डाला है, जो हम रेगुलर जिससे रोटी बनाते हैं वही आटा। साथ ही इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इन्हें अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका सख्त आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। बस आप ध्यान रखें, इसका सख्त आटा लगाना है हमें। और ये देखिए, मैंने इसका आटा लगाकर तैयार कर लिया है और ये एकदम टाइट है। और अब इसमें पानी डाल देंगे। पानी हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि इसमें से स्टार्च निकल जाए। इस तरह से पानी डालेंगे और इसे हल्का हल्का सा मैश करेंगे। और ये देखिए, पानी एकदम क्लाउडी हो गया है, फिर थोड़ा थोड़ा वाइट हो गया है क्योंकि इसमें से काफ़ी सारा स्टार्च निकल गया है। अब हम इसमें से सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे। जितना पानी आप निकाल सकते हैं निकाल दीजिए। और अब मैं इसमें यहाँ पर दो से तीन चम्मच बेसन डाल रही हूँ, साथ ही एक चम्मच oil डाल देंगे और इसे वापस एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसका नॉर्मल आटा लगाकर तैयार करना है अब। और इसमें थोड़ा सा बेसन और डाला है मैंने, यहाँ पर टोटल चार चम्मच बेसन डाला है। और ये देखिए, आटा लगकर तैयार हो गया है। और बस अब इसे साइड में रख देंगे पाँच मिनट के लिए, तब तक हम इसकी Stuffing की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर एक बोल में मैंने सौ ग्राम paneer लिया है। आप चाहें तो ग्रेट कर लें या फिर इस तरह से रफली इसे हाथ से ही मैश कर लें। अब इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ ही थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। यहाँ पर मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। साथ ही थोड़ा सा garam masala डाल देंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डाला है और एक हरी मिर्च को बारीक काट कर डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच Chaat masala भी डाला है, जो शूट करने से रह गया है, तो आप इसमें अपनी मनपसंद या तो Chaat masala डाल लें या फिर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, Stuffing बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ जो हमने आटा मलकर तैयार किया था उसमें से बिल्कुल छोटी सी लोई ले लेंगे और इसे सूखे आटे से कोट करेंगे इस तरीके से, और फिर हाथ से इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करते हुए इस तरह से इसे बढ़ा लेंगे, जैसे हम कचौरी के लिए करते हैं बिल्कुल इसी तरह से। आप चाहें तो इसे चकले बेलन पर भी हल्का हल्का बेल सकते हैं। और अब मैंने इसमें ये paneer की Stuffing रख दी है, एक से दो चम्मच भर के रख देंगे और इस तरह से इसे सिंपल बंद कर लेंगे। जैसे हम स्टफ परांठा बनाते हैं बिल्कुल इसी तरह से इसे हम बंद कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल सिंपल सा तरीका है ये। और ये देखिए, इस तरह से मैंने तैयार कर लिया है। और अब दूसरा तरीका ये है कि बिल्कुल छोटी सी लोई लेनी है आपने, उससे जो हमने पहले ली थी उससे भी छोटी ली है, और इसी तरह से इसे बढ़ा लेंगे फिंगर्स के बीच हल्का हल्का प्रेस करते हुए, और इसमें Stuffing रख देंगे। Stuffing हमने यहाँ पर दो छोटी चम्मच रखी है। और ये देखिए, पीछे से आगे की तरफ इसे करेंगे और दोनों साइड से उठाते हुए पिंच करेंगे, और फिर ये जो पिंच किया हुआ है फिर से इसे आगे की तरफ प्रेस कर देंगे और फिर से दोनों साइड से उठाते हुए इसे पिंच करेंगे। बस इसी तरह से हम बार-बार करेंगे, आगे की तरफ करते जाएंगे और दोनों किनारे उठाकर पिंच करेंगे, और जो पिंच किया है उसे आगे की तरफ प्रेस कर देंगे और फिर दोनों साइड से उठाकर पिंच करेंगे। ये देखिए, इस तरह से ये बहुत सुंदर सा पैटर्न बन जाता है।
अगर आपसे ये बन जाता है तो ठीक है, नहीं तो आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं, राउंड बना सकते हैं, ओवल शेप में बना सकते हैं, जैसे कोफ्ते बनाते हैं बिल्कुल इसी तरह से भी आप सिंपल बना सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसी तरह से सारे तैयार करने हैं। वैसे तो इन्हें बनाना बहुत आसान है। ये देखिए मैं एक बार आपको फिर से दोबारा से बनाकर दिखा रही हूँ, लेकिन फिर भी अगर आपसे नहीं बन पा रहा है तो भी कोई बात नहीं, आप इसे सिंपल या तो गुजिया की शेप में बना सकते हैं, सिंपल जैसे हमने पहले राउंड शेप में बनाया है, या फिर ट्रायंगल, जो भी आपको शेप पसंद हो आप उस तरह से इसे बना सकते हैं। जैसे हम Momos बनाते हैं ना, बिल्कुल ये वही तरीका है। और ये देखिए मैंने कुछ इसमें से तैयार कर लिए हैं। और अब मैंने यहाँ पर ऑयल पहले ही गर्म कर लिया है। ऑयल हमने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है और इसमें हम ये एक एक करके सारे डाल देंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए जब ये नीचे से अच्छे से गोल्डन हो चुके हैं तो हम इन्हें पलट देंगे एक एक करके। आप चाहें तो इन्हें स्टीम भी कर सकते हैं, यानी भाप में भी पका सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से हमने इन्हें उलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। और अब हम इन्हें निकाल लेंगे। यहाँ मैंने इन्हें टिश्यू पेपर पर निकाल लिया है। और लीजिए अब इन्हें गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं या फिर आप इन्हें टमाटो केचप के साथ भी खा सकते हैं। और ये फ्रेंड्स ये बहुत टेस्टी हैं, बाहर से क्रिस्पी हैं और अंदर से इसकी पनीर की Stuffing एकदम चटपटी है। तो फ्रेंड्स आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बेहद पसंद आएंगे। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए।